रावन जिसने माता सीता का परन किया और इसके रिस्पोंस में परवू राम अपने पीस मेसेंजर्स भेचते हैं अंगद और बजरंग बली को सीता माता को छोड़ देने के लिए लेकिन जब रावन नहीं मानता तो यहां पर एक युद होता है जहां पर अच्छाए की जीत हो सकता है जहां लोग अच्छाए और बुराए के कंसेप्ट के अगेंस जा रहे हैं इन फैक्ट हमारे देश में रावन के कई ऐसे डेडिकेटिड मंदिर भी हैं जहां उसे पूजा जाता है और आज के टाइम में कई लोगों के बीच रावन के लिए सिंपती भी आ गई है ल सबसे बड़ा ग्यानी है उनको लोग गलत कहते हैं पर वो गलत नहीं है अगर उनका इत्यास देखेंगे तो वो बहुत अच्छे विद्वान पंडित है तो ये वीडियो मेरी बाकी सबी वीडियो से बहुत ही अलग है तो एक चीज मैं पहले ही क्लियर कर देना चाहता हूं कि किसी भी रिलीजियस टेक्स्ट की अनालिसिस के खिलाफ मैं नहीं जाता इनफेक्ट मेरा मानना ये है कि अगर हम उन टेक्स को और बहतर समझने की कोशिश करें तो हमें एक नया परस्पेक्टिव जानने को मिलेगा हमें एक नए एंगल से जानने की कोशिश करेंगे तो हमें बहुत कुछ नया जानने को मिलेगा तो इसी नोट पे हम आगे बढ़ते हैं तो ये सब बाते हम जानते ही हैं कि रावन एक ब्राह्मन एक शिव भग्त और भोती इंटेलिजन्ट था लेकिन फिर भी उसने माता सीता का अपरन करके एक क्राइम किया था और किसी स्क्री के साथ ऐसा करना कोई अच्छा काम नहीं माना जाता इसके इलावा रावन मारीच के दैथ का भी रिस्पॉंसिबल था जहां रावन ने मारीच को बोला कि अगर तुम अभरन करने के लिए मदद नहीं करोगे तो मैं तुमें मार दूँगा यहां मारीच ने परभू राम के हाथों मरना जादा अच्छा समझा इसके इलावा रावन जटायू को भी मार देता है जब वो सीता माता को बचाने के लिए आ रहा होता है रावन से और इन सबी बातों पर लोगों दवारा ये बोला जाता है कि वो एक शीवभग था एक ब्रहमन था और ब्रहमन के संसकार बहुत ही अच्छा होता है लेकिन ये किस तरह के संसकार है जो किसी स्त्री को इस तरह से डिल सोनर करे अब रावन के दुवारा की गई कई और अट्रो सीटीज को उत्तर कांड में बताया गया है जहां रावन ने अपने हाफ ब्रदर कुबेर पर हमला किया और उससे लंका और पुश्पक विमान को छीन लेता है कुबेर दुवारा भेजे पीस मेसिंजर को रावन मार देता है और उसकी डेड वोडिस को उसके राक्षश खा लेते हैं फिर रावन वहाँ पे जाता है जहां राजा मारुट यक कर रहे थे वो वहाँ पे जाके सभी सादूओं को मार देता है और उनका खून पीता है अब यहां से में पता चलता है कि रावन ना सिर्फ एक राक्षश बल्कि एक मडरर एक रोबर और एक कैनिबल भी था अब उसकी mentality उस टाइम पे क्या रहती होगी जब वो किसी को खा रहा होता होगा अब यहां पर point यह नहीं है कि रावन एक शिव भक्त, सकोलर और ब्रामन था बलकि point यह है कि एक शिव भक्त, सकोलर और ब्रामन भी रावन हो सकता है और अब अगर हम रावन के करेक्टर को थोड़ा और डीप में जाने तो जब सूर्पनखा रावन के पास आती है उसे किस तरह से क्रिटिस साइज करती है तो आरण्य कांड चेप्रेट 33 सूर्पनखा कहती है जि रावन एक वल्गर प्लैजर से एडिक्टीड है और इसके अंदर कोई भी अच्छी क्वालिटीज नहीं है और रावन के जस्टिफिकेशन में एक फाइनल आर्गुमेंट ये उड़ती है कि उसने सीता माता के साथ अच्छा वहवार किया था लेकिन अगर तुम अरण्य कांड के चैप्टर 49 तू 52 पढ़ लोगे तो तुम तुमें पता चल जाएगा कि रावन कैसा वहवार किया था माता सीता के साथ जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है तुम इस वीडियो के बाद जाके देख सकते हो लेकिन ये सभी बाते मैं इस वीडियो में डिसकस नहीं कर सकता क्योंकि वो थोड़ा अभीकार नहीं करोगी तो तुम्हें किचन में भेज दिया जाएगा तुम्हें पकाया जाएगा और तुम मेरा नाश्ता बनोगी अब यह किस एंगल से तुम्हें respectful manner लगता है और at the end रावन एक बुराई का सिंबल है और तुम्हें इस वीडियो से क्या लैसन मिला मुझे कॉमें जरूर बताना और अगर तुम फ्यूचर में ऐसे ही क्रेक्टर एडियो जी वीडियो को देखना चाते हो कॉमें बता सकते हो कि तुम्हें किस क्रेक्टर पे चाहिए और इस व